तो आज की वीडियो एक सवाल से शुरू होने वाली है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि कभी आपकी अगर ऐसी स्थिति आ जाए कि आपको पैसे की ज़रूरत हो और इस दुनिया में या इस इंडिया में आपका कोई साथ देने वाला, जो जान पहचान वाला है, वो साथ देने वाला इंसान कोई भी ना रहे, आपके घर परिवार रिश्तेदार यार दोस्त सभी लोग आपसे मुंह फेर लें, पैसे की ज़रूरत हो, आपके घर में कोई फैमिली प्रॉब्लम हो, आपके घर में कोई परेशान हो, कोई बीमार हो, या आप कोई नई चीज़ करना चाहते हो तो उसके लिए आपके पैसे की ज़रूरत हो, आप लोगों की भलाई करना चाहते हैं, स्ट्रीट डॉग्स को खाना खिलाना चाहते हैं, उस समय आपके पास पैसा नहीं है लेकिन आप ये काम करना चाहते हैं, आप गरीब बच्चों के लिए कुछ करना चाहते हैं और कोई भी आपकी मदद करने के लिए तैयार नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप donation ले सकते हैं। यहाँ पे आपको donation घर घर पे जाके नहीं लेना पड़ेगा, यह donation आपको ऑनलाइन मिलेगा। यानी कि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कभी भी मुसीबत आए, आपके परिवार में कोई बीमार हो जाए और बीमारी कोई ऐसी हो कि आप खुद के पास हुए पैसे से उसका इलाज नहीं करवा पा रही हैं, तो आप online donation ले सकती हैं। बहुत सारे प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जहां पे आप रजिस्ट्रेशन करके अपना इशू डाल सकते हैं, हमें इस चीज के लिए donation की जरूरत है। तो बहुत सारे ऑल ओवर वर्ल्ड से लोग आते हैं, उस वेबसाइट को विजिट करते हैं और आप लोगों को फंडिंग देते हैं, यानी कि आप लोगों को donation देती हैं। बहुत सारे लोगों को लाखों करोड़ों रुपए की फंडिंग भी मिली है और आपको पता होगा इंडिया में बहुत सारे लोगों ने donation भी लिया हुआ है। तो चलिए आज की वीडियो में समझते हैं कि कभी भी हमें मुसीबत आएगी तो हम किस तरीके से donation के लिए अप्लाई करेंगे। दूसरी चीज, इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर शेयर कर देना जिनको जरूरत है donation की, जिनको पैसे की जरूरत है लेकिन उनका कोई साथ देने वाला नहीं है। चलिए अब कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और समझते हैं कि online donation के लिए किस तरीके से अप्लाई करते हैं।
तो सबसे पहले हमने यहाँ पे गूगल ओपन कर लिया है। यहाँ पे आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है K E double T O dot O R G. ये वेबसाइट है, इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे वो आप देख लीजिए, मैंने स्पेलिंग आपको बता दी है। यहाँ पे आप फंडिंग ले सकते हैं या donation ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे लोगों ने donation लिया हुआ है। आप देख सकते हैं करोड़ों रुपए का donation यहाँ पे लोगों ने लिया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना उनका टारगेट है और कितना उन्हें अब तक रिसीव हो गया है, वो यहाँ पे दिखाया जा रहा है। हज़ारों लोग यहाँ से donation लेते हैं। यहाँ पे donation की कोई फ़ीस भी नहीं लगती, आपको कोई चार्ज भी नहीं देना और कभी भी आपको donation donation मिलेगा तो यहाँ पर कमीशन भी नहीं लिया जाएगा। सबसे पहले आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रीज़न बताना होगा कि आप फंड रेज क्यों करना चाहती हो। तो आप एनजीओ हो, चैरिटी हो या कोई और केस है आ, उसके लिए आप करना चाहते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम डालना होगा, आपका जो भी नाम है वो सही सही डालिए और उसके बाद ईमेल आईडी और एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा और नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना होगा। तो ये डिटेल सभी सही सही डालिए जो आपके आधार कार्ड से मैच हों। तो चलिए फटाफट से मैं ये सभी डिटेल डाल देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे दर्ज करके नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। चलिए हम उसे भी एंटर कर देते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो चलिए हमने ये भी डाल दिया है और ये डालने के बाद हमारे सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे हमें कुछ डिटेल देनी होंगी और कुछ सवालों के जवाब यहाँ पे हमें देने पड़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले अबाउट सेल्फ पे जाना है कि हमें अपने बारे में यहाँ पे सबसे पहले बताना पड़ेगा कि आपको कितने पैसे की ज़रूरत है या कितना donation आप लेना चाहती हैं। तो वो कंप्लीट लिखिए, कितने का चाहिए, दो लाख, दस लाख, बीस लाख, दो करोड़, जितना भी चाहिए उतना, तो वो आपको यहाँ पे डालना होगा। तो उसके बाद यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आता है कि किस लिए चाहिए, उसका शॉर्ट आपको लिखना है, छोटे कम शब्दों में पूरी बात लिख देनी है। और आपको यहाँ पे कैटेगरी में सेलेक्ट करना है कि किस रीजन के लिए चाहिए, किस चीज़ के लिए आपको ये पैसा चाहिए, वो डालना होगा। और इशू वगैरह के बारे में आप कम्प्लीटली लिख दीजिए। उसके बाद आपको अपना नाम डालना है। तो यहाँ पे मैंने अपना नाम डाल दिया है, अपनी क्या करते हैं हम वो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी आप काम करते हैं, आप स्टूडेंट हैं, एजुकेशन के फील्ड में अभी जो कर रहे हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वो आपको इस प्लेटफॉर्म के बारे में कहाँ से पता चला वो आपको सेलेक्ट करना होगा। मैं फेसबुक सेलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे टिक कर देना है कि हम रोबोट नहीं हैं। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, जो कि नीचे की साइड दिखता है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको अपने फ़ोटो और वीडियो अपलोड करनी है। जैसे किसी की माँ बीमार है या कोई भी फैमिली मेम्बर बीमार है तो उसका फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। हॉस्पिटल के जो डॉक्यूमेंट हैं, जैसे कागज़ वगैरह है, रिपोर्ट्स हैं, वो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, जिससे लोगों को भरोसा हो सके कि हाँ रियल में आपके साथ इशू है। तो मैं सैंपल के लिए ये अपना एक फ़ोटो डाल देता हूँ और यहाँ पे आपको अपनी सिटी डालनी होगी कि आप कौन सी सिटी से बिलोंग करते हो। तो मैंने आगरा उत्तर प्रदेश डाल दिया है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अपना इशू आपको लिखना पड़ेगा स्टोरी टाइप में, पूरा मतलब आपको कंप्लीट बताना होगा कि किस लिए आप फंड रेज कर रहे हो, किस लिए donation चाहिए और लोग क्यों आपको donation करें। तो वो आपको यहाँ पे कंप्लीट लिखना होगा और सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करना होगा। मैंने यहाँ पे पहले से लिख के रखा था, वो मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया है। अब मैं सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करता हूँ। आप ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिखा है कि मेरे को वीडियो बनानी है यूट्यूब के लिए, उसके लिए मुझे स्टूडियो बनाना है। तो ऐसे जो भी आपका इशू है, किस लिए पैसा चाहिए, तो वो लिख दीजिए। आपकी फैमिली मेम्बर बीमार है या कौन क्या है वो आप लिख दीजिए। अब मैंने यहाँ पे सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करता हूँ।
तो जैसे ही मैं इसे सबमिट करूंगा ये यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे हमें कुछ अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। तो डॉक्यूमेंट इसलिए मांगे जाते हैं क्योंकि वेरिफिकेशन हो पाए कि जो पैसे मांग रहा है वो वही बंदा है जिसने रजिस्ट्रेशन किया है। तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड का फ़ोटो डाल सकते हैं, फ्रंट का और बैक का। तो मैं अपना डाल देता हूँ, एग्जाम्पल के लिए डाल रहा हूँ, मेरे को कोई यहाँ से फंडिंग नहीं चाहिए। मैं इस पोस्ट को डालने के बाद डिलीट भी कर दूंगा इससे। तो उसके बाद आपको बैक का डालना है अपने आधार कार्ड का, तो मेरा ये डला हुआ है तो मैं उसे अपलोड कर देता हूँ एक सैंपल के लिए, आप लोगों को दिखाने के लिए। और यहाँ पे हमारा आधार वेरीफाई आधार पे हमें क्लिक करना होगा। तो चलिए नीचे वेरीफाई आधार पे हम क्लिक करते हैं। हमारे दोनों फ़ोटो अपलोड भी हो चुके हैं और उसके बाद हमारे यहाँ पे ये डिटेल दिखाई जाती है। अब क्या है, हमें अपना आधार नंबर यहाँ पे डालना होगा। तो जो भी आपका आधार नंबर है, आधार कार्ड पे लिखा होगा उसे डाल दीजिए और नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। इससे आपकी ई के वाई सी हो जाती है, मतलब उन्हें पता चल जाता है कि ये वो आधार नंबर दिया है, जो आधार डिटेल है वो आपकी ही है। तो ओ टी पी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपका आधार वेरीफाई हो जाएगा। और आपने जो यहाँ पे पोस्ट डाली हुई है यहाँ पे आपको अलाउ करना होगा। नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो अलाउ का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। और अभी आपने जो भी donation के लिए रिक्वेस्ट डाली है वो पेंडिंग में होगी और ये लोग उसे रिव्यू करेंगे कि आपका जो इशू है सच में वो रियल है, आप वही बंदे हैं जिसको पैसे की ज़रूरत है। आपसे कॉल भी किया जा सकता है, आपसे कांटेक्ट भी किया जा सकता है। उसके बाद आपकी वो पोस्ट को लाइव कर देंगे, इनकी वेबसाइट पर आपका इशू दिखाया जाएगा और कोई भी आके फंडिंग कर पाएगा। तो ये आप देख सकती हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाया जाता है, डैशबोर्ड दिखाया जाता है, कितना पैसा यहाँ पे रिसीव हो रहा है वो दिखाया जाएगा। और डेली की आपको रिपोर्ट दिखाई जाएगी कि टू डे को कितना रिसीव हुआ है। यहाँ पे आपको एक मैनेजर मिलता है, इसका इसको कॉल भी कर सकते हैं, ये कॉलिंग नंबर आप देख सकते हैं, कॉल करके और ज़्यादा जानकारी आप ले सकते हैं। यहाँ पे केवाईसी वगैरह का भी ऑप्शन आ रहा है और आप शेयर भी कर सकते हैं अपनी पोस्ट को अपने फ्रेंड के साथ, जिससे वो लोग donation कर पाएँ। आप फेसबुक वगैरह पे भी शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट को और अपलोड कर सकते हैं और आप कुछ नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं, यानी कि जो पोस्ट आपने की है उसे एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी समरी दिखाई जाती है कि आपकी कितनी इनकम हो गई है, जिसे आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ भी कर सकती हैं। तो कभी भी चाहो जब विड्रॉ कर सकते हैं। तो यही है कि अभी पेंडिंग में है, कुछ समय बाद अप्रूव हो जाती है और इनकी वेबसाइट पर दिखाई जाती है। इनकी वेबसाइट पर बहुत सारे लोग आती हैं और ये अपनी वेबसाइट का प्रमोशन भी करती हैं, तो लोग इनकी वेबसाइट पर आके donation करते हैं।
तो दोस्तों ये थी कंप्लीट जानकारी। ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी comment करके बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए, जिससे इन फ्यूचर ऐसी वीडियोज की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। धन्यवाद।